Gayatri, Gayatri,
जी आई। कहिए।
vaishali कहाँ है? अभी तक आई नहीं क्या sangita के यहाँ से?
देर तो हो गई है, हो सकता है लेट सोई हो।
लेट सोई होगी का क्या मतलब गायत्री? हैं? सवा सात हो रहे हैं, साढ़े छह बजे तक उसे यहां आ जाना चाहिए था। मैंने कितनी बार कहा है।
आ जाएगी ना। अब हो सकता है vaishali देर से सोई हो, उसकी आंख लग गई हो। आप एक बार sangita से बात करके तो देखिए।
sangita का फोन भी स्विच ऑफ आ रहा है। ये हो क्या रहा है?
सुनिए ना, आप एक काम करिए, आप ही जाकर ले आइए ना vaishali को। अरे वो बच्ची है, हो सकता है उसकी आंख लग गई हो।
नमस्ते कुसुम जी,
नमस्ते संदीप जी।
क्या हुआ आज आप अकेली वॉकिंग पे? sangita नहीं आई आपके साथ?
गई थी उसे बुलाने, ताला लगा है उसके घर पे।
ताला?
हाँ।
The number you have called is currently switched off.
Good morning Sandeep. आज सुबह सुबह?
राजू भैया, rohit घर पे है क्या?
नहीं, rohit अभी तक sangita के यहां से लौटा नहीं। एक मिनट चेक करता हूं। नंदिनी, ओ नंदिनी, rohit ने कुछ कहा था क्या कि आज आने में लेट होगा?
जी, वही तो मैं आपसे कहने वाली थी। जरा sangita को फोन करके पूछो।
भाई rohit तो अभी तक sangita के यहां से लौटा नहीं है।
भैया vaishali भी अभी तक घर पे नहीं आई है। वही देखने के लिए मैं sangita के यहाँ आया था, पर यहाँ तो ताला लटका हुआ है।
ताला कैसे लगा है?
इसीलिए तो मैंने आपको फोन किया भैया। sangita ने कुछ कहा था क्या आपसे?
नहीं तो कल रात rohit उनके यहां गया था स्लीप ओवर के लिए। और ये sangita भी हमें बिना बताए बच्चों को ऐसे कैसे कहीं ले जा सकती है?
नमस्ते सुशीला जी।
अरे नमस्ते संदीप जी।
ये sangita और aarti कहीं बाहर गए हैं क्या?
गए हैं क्या? मुझे तो नहीं पता।
नहीं, दरवाजे पर ताला लटका हुआ है।
तो हो सकता है सुबह सुबह किसी काम से चले गए हों। कल रात को साढ़े ग्यारह बजे तक रोज की तरह टीवी तो चल ही रहा था।
जी वो मेरी बेटी vaishali और राजीव भैया का लड़का rohit कल रात यहाँ रुकने के लिए आए थे, पर बच्चे अभी तक घर नहीं पहुँचे और दरवाजे पर यहाँ ताला लटका हुआ है।
ऐसे कैसे? मुझसे तो कुछ कहा ही नहीं sangita ने।
मेरा छोटा भाई रमेश चार साल पहले ही चल बसा। sangita उसी की पत्नी है।
मैं सबसे बड़ा भाई हूँ, मेरे बाद संदीप है और रमेश सबसे छोटा था।
आपके मरहूम छोटे भाई रमेश की पत्नी sangita, उनकी बेटी aarti, आपकी बेटी vaishali और आपके बड़े भाई राजीव का बेटा rohit, क्या ये चारों इस घर में रात को एक साथ थे?
जी।
एक मिनट एक मिनट, आप लोग बाहर रुकिए, हम अंदर जाके देखते हैं माजरा क्या है। Please wait outside.
Sir
रुकिए।
रुकिए।
मैडम,
सर सर क्या हुआ सर?
सर, दूसरे कमरे में सब उथल पुथल है।
लाशें?
नो सर, बस सारे कबर्ड्स अलमारियां चीर दी गई हैं।
सर, सर वो वो rohit है सर, मेरा बेटा। सर जाकर प्लीज उसे चेक कीजिए सर। सर वो सो रहा है सर, जा, जाकर उसे उठाइए ना सर प्लीज।
राजीव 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 जी राजीव जी हमने किया है check, he is no more. आप हमें इतना बताइए, ये बच्ची कौन है?
सर ये संदीप की बेटी vaishali है सर। सर प्लीज एक एक बार चेक कीजिए ना सर प्लीज।
हे भगवान, मैडम यही sangita है और ये उसकी बेटी aarti.
गायत्री, पता नहीं कैसे क्या हो गया। हमारी vaishali, हमारी बेटी।
सिर्फ rohit नहीं, vaishali, aarti, sangita, सब खत्म हो गया नंदिनी, सब।
पूरा घर डबल स्कैन हो चुका है, पर इस लेडी sangita त्रिपाठी का फोन कहीं नहीं है।
और फोन अभी तक स्विच ऑफ है, तो जाहिर है कि इस घर में इन चारों के अलावा कोई और भी था।
खाने के प्लेट्स चार ही हैं, पर अभी कुछ भी कहना मुश्किल है। अभी तो हम फिंगरप्रिंट्स और फुटप्रिंट्स उठा ही रहे हैं।
sangita का किसी के यहाँ आना जाना भी तो नहीं था, और बस संदीप जी और राजीव जी उसके जेठ थे जो पास ही में रहते थे। उन्हीं की फैमिली इस माँ बेटी की फैमिली थी।
sangita का मायका कहाँ है?
बेचारी का कोई मायका नहीं था। माँ बाप पाँच साल पहले गुजर गए और पति रमेश भी जल्दी चल बसा चार साल पहले। सिवाय aarti और इन लोगों की उसका कोई नहीं था।
आप दोनों रोज वॉक पे जाते थे?
हाँ मैडम, कभी नहीं चूकते थे हम लोग। मैं रोज़ सुबह यहाँ साढ़े छः बजे आती हूँ, मैक्सिमम सवा सात बजे। फिर मैं sangita को बुलाती हूँ और फिर हम लोग एक घंटे तक वॉकिंग करते हैं।
sangita के जेठ ये राजीव और संदीप त्रिपाठी, इनके बच्चे rohit और vaishali रोज रात को sangita क्या ठहरते थे?
वो तो मुझे नहीं मालूम मैडम।
लेकिन हमने घर में अंदर जाते ही चेक किया था, टीवी तो बंद था।
देखिए, जब रोज़ रात को मैं अपने घर के खिड़की दरवाजे चेक करती हूँ लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे, तब उनका टीवी विदाउट फेल ऑन रहता है और कल भी ऑन था।
याद कीजिए, आपने कभी किसी को देखा हो, पहचान वाले को, अनजान आदमी को, किसी को भी?
देखिए, कल तो ना मैंने किसी को देखा ना सुना।
मैं कल की बात नहीं कर रहा हूँ, उसके पहले की बात कर रहा हूँ। कभी भी आपने किसी को भी देखा हो उस घर में आते जाते हुए?
जी, इतना तो मैं कह नहीं सकती क्योंकि कभी ध्यान ही नहीं दिया।
लूट हो सकती है सर, लेकिन जिस तरह से मर्डर्स हुए कहीं ना कहीं फोर्स इस्तेमाल होने के निशान मिलने चाहिए थे, पर हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिला।
चार मर्डर्स, तीन बच्चे और एक औरत। सर किसी एक आदमी का काम नहीं हो सकता ये, कम से कम दो तो होंगे।
और जो लूट के निशान मिले हैं, मुझे लगता है ये जानबूझकर पीछे छोड़े गए हैं, क्योंकि ब्रेकिंग के कोई निशान नहीं। हत्याकांड के बाद हत्यारे दरवाजे को बाहर से ताला लगाकर जाते हैं। कहीं ना कहीं कोई मिसलीड है, हमें गुमराह करने की कोशिश।
गुमराह करने की ये कोशिश हो सकती थी कि दरअसल बिना फोर्स एंट्री के कोई जान पहचान का आदमी ये काम कर गया था और फिर उस पर चोरी और लूट का कलर दे गया था।
दे गए थे, एक से ज्यादा आदमी होंगे सर, क्योंकि मैं भी इसी थ्योरी पे बिलीव करता हूं कि तीन दस साल से ऊपर के बच्चे और एक अडल्ट औरत को एक ही आदमी मार दे बहुत मुश्किल है। By the way sir, postmortem report में क्या थ्रो हुआ था? क्योंकि ऐसे केसेस में postmortem reports are most important.
Postmortem और फॉरेंसिक जांच से बेहद चौंकाने वाली डिटेल सामने आई और वो सारी डिटेल्स इस ओर इशारा कर रही थी कि उस रात उस घर में जो कुछ भी हुआ था वो बेहद अजीब था।
क्यों भेजते थे का क्या मतलब मैडम?
sangita मेरे छोटे भाई की पत्नी थी, vaishali की सगी चाची थी, aarti उसकी चचेरी बहन थी। एक ही फैमिली थी हमारी।
तो इसमें अजीब क्या है? rohit अपनी चाची sangita से बहुत अटैच था, अपनी चचेरी बहन aarti से भी उसकी बहुत अच्छी बनती थी। उसकी दूसरी बहन vaishali भी वहां आती थी। तीनों बच्चों में बहुत बहुत दोस्ती थी।
आज ये दर्दनाक हादसा तब सामने आया जब आपका छोटा भाई संदीप vaishali को sangita के घर से लेने गया था। राजीव जी, क्या कभी ऐसा हुआ है कि बच्चों को लेने के लिए खुद आपको या संदीप को जाना पड़ा?
जी नहीं, ये फर्स्ट टाइम था। वरना rohit हो या vaishali, सुबह होते ही अपने घर लौटते। बस आज ही।
पर बच्चों को लेने तो सिर्फ संदीप गया था, आप तो घर पर ही थे।
हाँ तो देखिए सर, हम तीनों भाइयों में संदीप को डिसिप्लिन के बारे में बहुत पड़ी रहती थी। वो अपनी बेटी vaishali के साथ भी बहुत स्ट्रिक्ट था, टाइम का बहुत पाबंद था वो।
जब आप डिसिप्लिन के इतने पक्के हैं संदीप जी, तो फिर आपने अपनी बेटी को रात को किसी और के यहाँ ठहरने की परमिशन कैसे दी?
बताया ना आपसे कि हम लोग एक ही फैमिली के हैं और vaishali किसी ऐरे गहरे के यहाँ नहीं, मेरे छोटे भाई रमेश की विधवा sangita और aarti के यहाँ रुकने गई थी। हम सब तो एक ही है ना। और ये सब बातें करके आप क्या साबित करना चाहती हैं?
सर ये बात थोड़ी अजीब है तो सही कि rohit और vaishali अपनी चाची sangita और चचेरी बहन aarti के यहाँ सोने के लिए जाते थे, जबकि सबके घर एक दूसरे से दो दो मिनट की दूरी पर हैं।
मुझे भी कुछ अटपटा सा लगा। राजीव त्रिपाठी ने मुझसे कहा कि rohit और vaishali अक्सर sangita के घर पे रात को रुकने के लिए जाते थे, पर जब मैंने राजीव से पूछा ये बच्चों के स्लीप ओवर का सिलसिला क्या आपके और संदीप के घर भी होता था? मेरा मतलब, क्या कभी sangita की बेटी aarti रात भर रुकती थी आप क्या संदीप के घर?
रमेश की मौत के बाद उसकी बेटी और पत्नी अकेलापन महसूस करने लगे, इसलिए हम अपने बच्चों को वहां भेजा करते थे ताकि ताकि उन्हें घर भरा भरा सा महसूस हो, उन्हें कंपनी मिले। अपने भाई के लिए इतना करना तो बनता ही था ना।
पर उसने मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। शायद उसके पास कोई जवाब है ही नहीं।
सर एक बात तो पक्की है, कल रात को sangita के यहाँ कोई और जरूर था, पांचवा या पांचवा और छठा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है सर।
सुशीला जी, ये aarti के घर पे क्या हुआ है?
विकास सर, आज सुबह सुबह घर के अंदर से चार लाशें मिली हैं।
क्या?
हाँ, sangita, aarti और उसके दोनों कजिन्स vaishali और rohit.
ओह my God, कैसे, मतलब हुआ क्या था?
police तहकीकात कर रही है, पर किसी को भी नहीं मालूम कि क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसने किया। संदीप जी और राजीव जी, उनको भी कुछ नहीं मालूम।
पर sangita जी और तीन बच्चों को कोई ऐसे ही क्यों मार डालना चाहेगा?
हाँ, aarti के कपड़े भले ही फटे हों पर कोई सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ।
sangita और vaishali के गले काटे गए हैं।
हाँ, किसी शार्प ऑब्जेक्ट से, जैसे कि कोई छुरा। जिस तरीके से ये दोनों कट्स हुए हैं बहुत ज्यादा प्रिसाइज हैं। ऐसे कट्स जिससे मैक्सिमम ब्लड लॉस हो।
ये वही कर सकता है जिसे कोई मेडिकल एक्सपीरियंस हो, राइट?
Absolutely possible. ये बच्चा rohit, इसकी मौत गला घोंटने से हुई है।
और ये aarti जो कि sangita की बेटी है, इसके गले पर कोई स्ट्रैंगुलेशन के निशान नहीं है ना?
नहीं है, क्योंकि इसका गला घोंटा नहीं गया है। इसके मुंह में कपड़े ठूंस के इसकी सांस रोकी गई है, सफोकेशन। तीनों बच्चे rohit, aarti, vaishali, तीनों के ब्लड स्ट्रीम में हमें नींद की गोलियों के ट्रेसेस मिले हैं।
व्हाट?
हम्म,
यानी प्री प्लान मर्डर्स, बच्चों को सुलाकर फिर उन्हें मार डाला गया।
लगता तो ऐसा ही है।
rohit की बॉडी किचन में पड़ी थी और vaishali की डाइनिंग एरिया के पास, और aarti की बॉडी उसकी माँ के पास थी बेडरूम में। तो क्या sangita को भी नींद की गोली खिलाई गई थी?
sangita की बॉडी से हमें कोई नींद की गोली के ट्रेसेस नहीं मिले, लेकिन कत्ल के दस या पंद्रह मिनट पहले या मैक्सिमम आधा घंटा पहले सेक्सुअल एक्टिविटीज के साइंस हैं।
रेप?
नहीं, जबरदस्ती सेक्स के कोई साइंस नहीं है। शायद कंसेंशुअल ही था। हमने इनके प्राइवेट पार्ट से स्वैब्स लेके रखा है, शायद investigation में आगे काम आए, जब आप मुजरिम को पकड़ लेंगे तब।
हाँ, नींद की दवाई के ट्रेसेस मुझे किचन में पड़े ग्लासेस से भी मिले और इन ग्लासेस से सिर्फ पानी पिया गया था। कुल मिलाकर तीन ग्लासेस हैं जिसमें से नींद की दवाई के ट्रेसेस मिले हैं।
और वो तीनों ग्लासेस उन बच्चों के थे क्योंकि sangita के ब्लड स्ट्रीम में ट्रेसेस नहीं मिले हैं। और सुरेश, जिस तरीके से sangita और vaishali के गले पर कट किए गए थे, वो हिंट करते हैं कि कातिल को मेडिकल एक्सपीरियंस हो सकता है।
सारे घर में जहां भी ब्लड सैंपल्स मिले हमने कलेक्ट किए, सारे विक्टिम्स के सैंपल्स के साथ मैच कर रहे हैं। एक बात है, इन चारों मर्डर्स के दौरान स्ट्रगल मिनिमल रहा होगा, शायद नींद की दवा की वजह से किसी ने fight बैक नहीं किया।
किसी पांचवें या छठे का फुटप्रिंट या फिंगरप्रिंट्स मिले हैं घर से?
वैसे ट्रेसिंग तो अभी भी चल ही रही है। हाँ, कुछ शेड जरूर हैं जो चारों विक्टिम्स के फिंगरप्रिंट्स या फुटप्रिंट से मैच नहीं कर रहे हैं, पर क्लियर नहीं है। हमें और डीप ट्रेसिंग करनी होगी। वैसे एक बात पक्की है कि घर में कोई भी फोर्स्ड एंट्री नहीं थी।
आसार तो यही नजर आ रहे हैं कि यह हत्याकांड क्लॉकवर्क प्रिसिशन के हिसाब से प्लान किया गया था। अब ये मामला जर, जोरू या जमीन का है या नहीं, ये सिर्फ वक्त बताएगा।
sangita को रमेश के इंश्योरेंस के पैसे मिल गए, रमेश ने कुछ इन्वेस्टमेंट्स किए थे, sangita उसी से घर चलाती थी। घर रमेश के ही नाम पे था, जो अब sangita के नाम पे हो चुका है।
क्या sangita जी पेशे से कभी मेडिकल प्रोफेशन में थी?
वो हाउस वाइफ थी पहले से ही, मेडिकल के बैकग्राउंड से उसका कोई लेना देना नहीं है।
और आपका?
मेरा अपना एक छोटा सा ट्रेडिंग फर्म है, ज़्यादा फैला हुआ नहीं है, बस यही भोपाल इंदौर के सर्किट में। सर, मेरा मेडिकल प्रोफेशन से दूर दूर तक का कोई रिश्ता नहीं है। आप ये बेमतलब के सवाल मुझसे क्यों पूछ रहे हैं?
मुझे ये बताइए कि जब rohit हर रोज़ रात को sangita के घर सोने जाता था तो फिर डिनर भी वहीं करता होगा, और ये vaishali भी वहीं डिनर करती थी sangita और aarti के साथ?
कभी कभी डिनर sangita के घर पर होता था।
अच्छा, अगर ये बच्चे रोज़ वहाँ सोने जाते थे तो फिर सोने की जगह भी फिक्स होगी, कौन किस कमरे में सोता था?
मैं थोड़े गया ये सब देखने के लिए। sangita का घर दो मिनट की दूरी पे है। मेरी बेटी vaishali जाती थी वहाँ, कभी कभार खाना वाना भी खा लेती थी।
आप ये सारे सवाल क्यों पूछ रहे हैं? आप क्या आपको कुछ पता चला है?
क्योंकि उस रात जब ये जुर्म हुआ तो उस घर में कोई पांचवा भी था और शायद छठा भी।
कौन?
हम पता कर रहे हैं। देखिए राजीव जी, हमारा मकसद किसी को बदनाम करना नहीं है, लेकिन हमें पता चला है कि sangita यानी कि आपके भाई की विधवा कत्ल के कुछ मिनटों पहले किसी के साथ शारीरिक संबंध बना रही थी।
संदीप जी, सीधा सवाल, क्या sangita जी का कोई प्रेमी था?
मुझे नहीं पता मैडम, को, कोई था क्या?
आप मेरी तरफ इशारा कर रहे हैं कि संदीप की तरफ?
हम इशारों में बातें नहीं करते राजीव जी, सीधे सवाल करते हैं, लेकिन अगर कोई टेढ़े जवाब देता है तो उसे सीधा करना हम जानते हैं।
sangita मेरे छोटे भाई रमेश की विधवा थी। मुझे आज भी विश्वास नहीं है कि उसका किसी के साथ, देखिए अगर sangita का किसी मर्द के साथ कोई संबंध था तो हम में से किसी को कुछ नहीं पता चला।
वो मेमो फायर कर देना मेरे सर्वर पे प्लीज।
हाँ एक सेकंड, अभी करता हूँ।
नमस्ते मैम, मैं विकास सचदेव।
अच्छा किया आपने खुद होकर फोन किया।
दरअसल सुशीला जी ने मुझे सजेस्ट किया था कि मैं एक बारी आपसे बात करूं। मैं aarti को ट्यूशन देता था।
कहिए, क्या बता सकते हैं हमें?
मुझे कोई बहुत बड़ी गड़बड़ लग रही है। मैं sangita जी को जानता था, वो एक वीडो थी, एक सीधी सादी लेडी थी। बड़ी शिद्दत से अपनी बच्ची aarti को पढ़ा रही थी ताकि वो लाइफ में कुछ बन पाए।
दुनिया की लगभग हर माँ यही चाहती है विकास जी। क्या आप बता सकते हैं कि sangita जी, उनकी बेटी aarti, उनके जेठों के बच्चे rohit और vaishali को किसने मारा और क्यों मारा?
बहुत ही बुरा हुआ मैम, बड़े ही प्यारे बच्चे थे तीनों।
मैं पहले सुशीला जी के बेटे पराग को ट्यूशन देता था, फिर एक दिन sangita जी उनके घर पे आई हुई थी।
विकास सर, मेरी aarti एट्थ स्टैंडर्ड में है।
पर मेरी टाइमिंग दोपहर की होगी। पराग को ट्यूशन देने के तुरंत बाद मेरे पास फ्री टाइम है।
हम सोच रहे थे कि पराग भी एट स्टैंडर्ड में है, तो क्यों ना aarti यहीं आकर पढ़ ले।
हाँ, दोनों बच्चों को कंपनी रहेगी और हेल्दी सा कंपटीशन भी बना रहेगा। आ, मतलब अगर आपको टाइमिंग सूट करे तो ही।
मुझे सूट कर गया जॉइंट ट्यूशन्स लेना।
तो ट्यूशन से ही सुशीला जी के घर पे होते थे?
स्टार्ट तो यहीं से हुई, लेकिन उसके बाद हम sangita जी के घर पे शिफ्ट हो गए। दरअसल उनके पास एक एक्स्ट्रा कमरा था।
सुशीला जी, विकास जी, क्या sangita का कोई बॉयफ्रेंड था?
ये आप क्या कह रही हैं? sangita विधवा थी, उसके पति चार साल पहले गुजर गए थे।
हम जानते हैं कि वो विधवा थी, पर ये कौन सी किताब में लिखा है कि कोई औरत सिंगल हो, शादीशुदा हो या विधवा हो, उसका बॉयफ्रेंड नहीं हो सकता?
देखिए, अगर उनका ऐसा कोई रिश्ता था भी तो वो प्राइवेट रहा होगा। कम से कम मुझसे तो ऐसी बातें करने की नौबत नहीं आई।
कोई अपनी प्राइवेट लाइफ किसी और के साथ क्यों शेयर करेगा? लेकिन लव अफेयर्स होते ही ऐसे हैं, किसी ने कुछ सुन लिया, किसी ने कुछ देख लिया। क्या आप लोगों को कभी कोई भनक लगी?
मुझे तो नहीं हुई।
मैंने तो कभी इस बारे में सोचा तक नहीं मैडम। मैं बस आता था, अपना ट्यूशन पढ़ाता था और चला जाता था। उसके बाद या उसके पहले घर के अंदर या बाहर क्या होता था मुझे नहीं मालूम।
जैसा एक्सपेक्ट किया था वही जाके हो गया। police वालों को हम पर शक हो गया।
ये इंस्पेक्टर भी काफी सख्त है, दबी दबी धमकियां दे रहा था हमें।
आप क्या कहते हो, police को वो वो वाला एंगल दे दें?
मैं भी वही सोच रहा हूँ, पता नहीं समझ में नहीं आ रहा है कि दें कि ना दें।
पोस्टमार्टम और फॉरेंसिक टीम ने सही किल ठोक दी थी। उस रात उस घर में किसी को अंदर दाखिल होने दिया गया था या फिर वो बिना कुछ तोड़े खुद होकर दाखिल हुआ था।
बिगिनिंग से ही हमें शक था कि ये मर्डर्स किसी एक ने नहीं बल्कि दो लोगों ने की है, और शायद ये दो लोग संदीप और राजीव थे।
जर, जोरू और जमीन की बात की आपने। जर को लूटा नहीं गया, जोरू का कत्ल कर दिया गया, और रही बात जमीन की, तो शायद ये दोनों बड़े भाई अपने छोटे मरहूम भाई रमेश का घर हड़पना चाहते थे और शायद इसीलिए उन्होंने घर के हकदार sangita और उसकी बेटी aarti का कत्ल कर दिया। लेकिन सर फिर भी वो अपने ही बच्चों का कत्ल क्यों करेंगे?
हम लोग एक नाजुक मोड़ पर थे। हमें यह कंफर्मेशन मिली थी कि उस औरत का किसी मर्द के साथ शारीरिक संबंध हुआ था और वो भी उसकी मर्जी से। अब हो सकता था कि उसी मर्द ने उस घर में सबका कत्ल किया हो, लेकिन ये एक ऐसा एंगल था जिसके बारे में हम श्योर नहीं थे कि वो जेन्युइन था या फिर हमें भटकाने की एक और कोशिश। आप लोगों ने इस एंगल के बारे में इससे पहले कभी जिक्र क्यों नहीं किया?
जी नहीं किया, क्योंकि हम खुद ही पक्का नहीं थे।
हम पूछते रहे, हमें डे वन से शक था कि आपके बच्चे रोज रात को उस घर पर सोने के लिए क्यों जाते थे।
लेकिन आपने कोई जवाब नहीं दिया। हर बार अकेलेपन की गोली दी और बस। और अब जाकर आप हमें बता रहे हैं।
क्योंकि आप ही ने कहा ना कि पोस्टमार्टम में यह कंफर्म हुआ है कि sangita का किसी के साथ फिजिकल।
कौन है वो राजीव? संदीप, कौन है वो?
हमें नहीं मालूम सर।
हमें शक था, इसलिए हम अपने बच्चों को पिछले तीन महीने से वहां भेज रहे थे, vaishali को, rohit को, ताकि कुछ पता चल सके। हमारे कहने पे हमारे बच्चे।
हमने सपने में भी नहीं सोचा था कि इस सब का ऐसा अंजाम होगा।
आप लोगों के बच्चों को अंदाजा भी था कि वहां उन्हें किस मकसद के लिए भेजा जा रहा है?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं। वो बेचारे मासूम थे, उन्हें तो कुछ पता नहीं था। बेवकूफ़ों की तरह उम्मीद कर रहे थे कि उन्हें कुछ दिखे, वो कुछ सुने तो हमें रिपोर्ट करे।
मुझे सबसे पहले ये बताइए कि आप लोगों को sangita पर शक क्यों हुआ?
और sangita?
हम्म और कुसुम,
और क्या चल रहा है आजकल?
बस वैसा ही चल रहा है जैसे तुम्हारा चल रहा है, सब ठीक।
कुसुम जी जरा खुल के बोलिए ना, ऐसे सवाल क्यों पूछ रही हैं?
sangita को एक हफ्ते से काफी खुश खुश देखा, इसलिए उसे इतना खिला खिला तब से नहीं देखा जब से रमेश भाई साहब गए हैं, इसलिए पूछा क्या उसकी फिर से शादी वादी की बात चल रही क्या?
नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, लेकिन क्या वो सिर्फ शादी की बात से ही खुश होगी? ऐसे खुश नहीं दिख सकती?
दिख सकती है ना, बिल्कुल दिख सकती है। शादी के बिना भी खुशियां हासिल की जा सकती है। नमस्ते। एक बात कहूँ, मुझे ये sangita बहुत बदली बदली सी लगती है।
कहीं कोई affair तो नहीं चला रखा है इसने?
नंदिनी, तुम मतलब गायत्री, तुम भी, तुम दोनों उसे सामने से पूछती क्यों नहीं?
अरे ऐसे थोड़ी कोई बताता है।
आपको क्या लगता है वो इतनी आसानी से बताएगी कि हाँ हाँ भाई ये लड़का है जिसके साथ मेरा affair चल रहा है वगैरह वगैरह?
हाँ, मैंने सुशीला से घुमा फिरा के पूछने की कोशिश ज़रूर की थी कि किसी को देखा वेखा है, पर उसने कुछ बताया नहीं।
मैं तो sangita को रोज ही मिलती हूँ सब्जी मंडी में शाम को। अरे vaishali भी aarti के साथ खेलती है।
और rohit भी तो अपनी चाची के हाथ के परांठे खाने जाता है, अगर उसने कुछ देखा होता तो बताता ज़रूर।
मुझे तो लगता है ना ये बंदा रात को घर आता होगा।
रात को?
हाँ।
क्या मतलब?
aarti छोटी बच्ची है, नौ बजे तक सो जाती होगी, फिर रात को बंदा आता होगा और सुबह चला जाता होगा, डिस्टर्ब करने वाला कोई नहीं।
कुसुम को शक हुआ तो उसने आपको बताया संदीप, और फिर आप सबने मिलकर अपने छोटे बच्चे rohit और vaishali को अपनी सगी चाची के affair को पता लगाने के लिए भेज दिया।
ऐसा कुछ नहीं था सर, उन मासूमों को तो कुछ पता भी नहीं था। हम ये उम्मीद कर रहे थे कि अगर वहां कुछ हो रहा होता तो उन्हें पता चल जाता और वो हमें रिपोर्ट करते।
और अब हमें लग रहा है कि हमारे बच्चों को उसी रात को कुछ पता चल गया हो और वही उनकी आखिरी रात साबित हुई।
बातों बातों में ऐसा लग रहा था कि sangita बदल गई है। पहले वो मुरझाई सी रहती थी और अब थोड़े दिनों से वो खिली सी रहने लगी थी।
तभी मुझे डाउट हुआ।
कुसुम जी, क्या ऐसा सच में हुआ था या फिर ये इन दोनों भाइयों की बुनी गई मनगढ़ंत कहानी है?
वो मैं कैसे बता सकती हूँ मैडम।
कहीं ऐसा तो नहीं कि उन दोनों भाइयों ने मिलकर ये कांड किया हो?
सर, लेकिन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कहती है कि सेक्स रजामंदी से हुआ है।
अगर ऐसा है तो फिर एक अरसे से affair चल रहा होगा sangita का उन दोनों में से किसी एक भाई के साथ।
अगर हम ये मान के चले कि affair राजीव या संदीप के साथ था और कत्ल इन दोनों ने मिलकर किया, फिर भी एक सवाल सामने उठता है सर, कोई अपने ही बच्चों को कैसे मार सकता है, इकलौते छोटे बच्चों को?
I know बहुत कम चांसेस हैं, रेयर है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है कि लालच में डर के मारे उस मौके के पागलपन में अपने बच्चे का कत्ल करते।
नींद की दवाई पिलाकर, इतनी प्लानिंग के साथ।
मुझे लगता है कि प्लानिंग सिर्फ उन्हें सुलाने की थी, लेकिन उस रात वहां ऐसा कुछ हुआ कि दवा के बावजूद उन बच्चों की नींद खुल गई और उन्होंने कुछ देख और सुन लिया, और इसी वजह से घबराहट और आवेश में उन बच्चों का कत्ल कर दिया गया होगा।
सर, फिर तो ये भी हो सकता है कि हर रात बच्चों को नींद की दवाई पिलाई जा रही थी।
The number you have called is switched off.
Sangita का फोन घर पर ही स्विच ऑफ किया गया था सर।
राजीव और संदीप के अलावा कोई और नंबर है जिससे रेगुलरली कॉल्स आते थे sangita को?
एक नंबर है सर, जिससे बाकी नंबर से ज्यादा बार कॉल्स हुए।
कौन है?
कोई किशोर चौबे है sir, triple four three six eight seven four one, अभी स्विच ऑफ है।
और रिकॉर्ड्स?
सर, किशोर चौबे के कॉल रिकॉर्ड्स आ गए हैं। ये फोन दो सितंबर से स्विच ऑफ है। अब ये इत्तेफाक तो नहीं हो सकता कि मर्डर की रात को ही इसने फोन स्विच ऑफ कर दिया हो।
लेकिन सबसे पहले ये पता लगाना पड़ेगा कि किशोर चौबे नाम का कोई आदमी असल में एग्जिस्ट करता भी है या नहीं।
सर, रिकॉर्ड में दिए हुए एड्रेस पर चेक करते हैं।
तुरंत करो, कहीं ऐसा ना हो कि शातिर कातिल ने अपना affair छुपाने के लिए किशोर चौबे नाम के एक काल्पनिक कैरेक्टर का सहारा लिया हो, ताकि कांड वो करता रहे और हमारा शक इस काल्पनिक कैरेक्टर पर जाए।
नहीं, मैं sangita से जुड़े किसी किशोर चौबे को नहीं जानता।
कुछ पता चला? क्या बोल रही है police? किसने मार डाला हमारे बच्चों को?
किसी किशोर चौबे के बारे में पूछ रहे हैं।
ये कौन है?
मैंने तो ये नाम पहली बार सुना है।
जी नहीं, हमने तो नहीं सुना किसी किशोर चौबे का नाम, sangita के सिलसिले में भी नहीं।
किसी ने ये नाम सुना तक नहीं है सर।
देखते हैं हमें क्या सुनाई देता है।
किशोर चौबे
जी।
फोन रिकॉर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा कर गए, उनके बिना ये किशोर चौबे वाला एंगल तो खुलता ही नहीं।
लेकिन क्या इस किशोर और sangita के बीच में कोई affair था भी, या फिर ये किशोर एक बड़ी सी साजिश का एक छोटा सा मोहरा था?
उसका दावा तो यही था कि उसे बेवजह इस साजिश में घसीटा जा रहा है, जबकि उसका इस जुर्म से कोई लेना देना नहीं था। और यही नहीं, उसने हम पर भी आरोप लगाया कि हम उसे बेवजह बलि का बकरा बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
आपको और कोई मिला नहीं तो आप बस मेरी बलि चढ़ा रहे हैं। मैं ये निर्माण कॉलोनी में किसी sangita त्रिपाठी को जानता तक नहीं।
तो फिर दो सितंबर की रात को तेरा सेलफोन लोकेशन निर्माण कॉलोनी क्यों है किशोर चौबे?
सर, या आपके पास गलत नंबर है या आपकी तलाश किसी और किशोर चौबे के लिए है। पिछले एक महीने से लगातार नाइट शिफ्ट कर रहा हूँ विदाउट छुट्टी, शाम के चार बजे से रात के दो बजे तक। आप ऑफिस से भी कंफर्म करा सकते हैं। और फिर सर घर पहुंचते पहुंचते तीन बज जाते हैं और तब सो जाता हूँ। फिर डायरेक्टली सुबह दस बजे उठता हूँ। मेरा तब निर्माण कॉलोनी में या कहीं और पे भी रहना नामुमकिन है। और सर मैं फिर कह रहा हूँ, ये sangita त्रिपाठी नाम तो मैंने आज ही सुना है।
क्या किशोर चौबे रोज दो बजे ही ऑफिस से निकलता था? एंट्री एग्जिट मशीन की पिछले एक महीने की डिटेल्स भेज दो तुरंत।
दो सितंबर की रात को तेरा सेलफोन लोकेशन निर्माण कॉलोनी होने के अलावा भी हमारे पास तेरे पर शक करने की वजह है। तूने sangita त्रिपाठी से एक या दो बार नहीं बल्कि कई बार बात की है।
सर ये झूठ है।
तो सेलफोन कंपनी की तेरे से पर्सनल दुश्मनी है जो तेरे खिलाफ झूठे रिकॉर्ड निकलवाएगी?
अब तो स्टोरी बकेगा कैसे किसी ने तेरे आईडी पर, तेरे पते पर तेरा फोटो लगाकर तेरे नाम पे फोन लिया जुर्म करने के लिए, और तुझे इस बात का पता ही नहीं चला कि तुझे फंसाया क्या था।
अब पता चला सर जी।
ओह ड्रामेबाज, सीधे सीधे बता कि वो नींद की गोलियां तूने कहाँ से खरीदी थी और ये गला काटने की मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन कहाँ से सीखी? डॉक्टरी का कोर्स किया है या नर्सिंग का? कहीं कंपाउंडर था या जानवरों का डॉक्टर?
सर मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और जिस आदमी की आप बात कर रहे हो मैं नहीं, विकास सचदेव है।
विकास सचदेव, तू उसे कैसे जानता है?
सर वो मेरा ऑफिस कलीग है।
लेकिन वो तो aarti का ट्यूशन टीचर था ना।
दोपहर में वो ट्यूशन देता है, पर सुबह की शिफ्ट में हमारे बैक रूम में जूनियर प्रोग्रामर है और उसका मेडिकल बैकग्राउंड भी रहा है।
पूरी स्टोरी बता इस विकास सचदेव की।
मैं यही भोपाल का रहने वाला हूँ और मेरी सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग इंदौर से हुई, जहाँ विकास मेरा बैचमेट था। वो इंदौर से बिलोंग करता है सर। फिर मैं यहाँ पर आ गया, जॉब करने लगा और उसका जॉब भी यहीं पे लग गया। एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है बतौर प्रोग्रामर ज्वाइन हुआ सर, लेकिन उसके पास परमानेंट एड्रेस नहीं था, तो मैंने मेरे नाम पर नंबर दिया उसको। और ये एक साल पहले की बात है सर। जिस नंबर की आप बात कर रहे हैं ना, ये वही नंबर है जो विकास यूज करता आया है।
एक बात माननी पड़ेगी, आज फिर साबित हुआ कि भोली शरीफ शक्ल शैतान की भी होती है। साले क्या चाल चला तू, तूने हमको मौका ही नहीं दिया तुझे यहां लाकर तोड़ने का।
सर यही है वो। क्या कर दिया तूने यार? तेरे वजह से लोग मुझे उठा लाए यहाँ पर, कह रहे कि मैंने चार चार मर्डर्स किए। बोले नहीं वो नंबर तेरा है।
विकास, कहीं ऐसा तो नहीं कि किशोर भी शामिल था तुम्हारे साथ उस मर्डर में, या फिर कोई और था?
कोई और,
मास्टर जी नाम बताने का कष्ट करेंगे अपने साथीदार का?
sangita त्रिपाठी।
अच्छा, जो कि अपना पक्ष रखने के लिए इस दुनिया में ही नहीं है, गेम खेल रहा है हमारे साथ। अच्छा, उसने अगर तेरा साथ दिया था तो खुद को मारने में भी साथ दिया होगा, ऐसा तो नहीं अपना गला खुद ही काट लिया उसने?
सब बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई मुझसे।
ओ शराफत के पुतले, मिस्टेक वो होती है जो बच्चे स्कूल में करते हैं असाइनमेंट में, जिसे इरेजर से मिटा के ठीक किया जा सकता है। और ऐसी ही गलतियां करने वाले तीन बच्चों का कत्ल किया है तूने, साथ में एक औरत का। सीधी तरह एक झटके में मुझे अपने गुनाह की पूरी कहानी बता, वरना हम लोग भी कह देंगे कि कौन विकास सचदेव, उसको तो हमने गलती से गोली मार दी।
ये three four five six and seven, ये सारे सम्स मैंने मार्क कर दिए हैं, इन्हें सॉल्व करो। नहीं आता तो दूसरा ट्राई करना। आपस में बात नहीं और रुकना नहीं। मैं टॉयलेट करके आता हूँ।
आज रात आओगे ना?
यहाँ से आज जाए ना तो।
अच्छा जी, तो फिर यहाँ दोबारा नहीं आ पाओगे विकास सर। हजार सवाल उठेंगे, जवाब का कोई वेट नहीं करेगा। सीधा मोहल्ले से बाहर निकाल दिए जाओगे।
sangita जी, मैंने दोनों बच्चों को काफ़ी टफ सम्स दिए हैं, कम से कम पंद्रह मिनट तो लगेंगे ही। तब तक आपकी भी क्लास ले लेते हैं। हम्म
पागल हो गए हो क्या?
हाँ?
मैं नहीं चाहती कि पराग और aarti को जरा सा भी शक हो। रात को रात को ले लेना सारे लेक्चर्स विकास सर।
विडो थी, तन मन से अकेली थी, उसका दिल आ गया था मुझ पर और मैं भी उससे।
तुम दोनों रोज रात को बच्चों को नींद की दवाई खिलाते थे।
क्या बात है sangita, दो रातों से तुमने दरवाज़ा अंदर से बंद कर रखा है, मेरा फ़ोन नहीं उठा रही हो, मैसेजेस का जवाब नहीं दे रही हो, ट्यूशन्स के टाइम में मेरी तरफ देखती तक नहीं हो। आखिर हुआ क्या है यार? सीधा लाइन में सीधा बनाओ उसको।
विकास सर, ये इस महीने की फीस। मेरे दोनों जेठ और जेठानियों को मेरे ऊपर शक होने लगा है। उन लोगों ने अपने अपने बच्चों को मेरे घर में रात को सोने के लिए भेजना शुरू कर दिया है। अब मैं उन लोगों से पूछ भी नहीं सकती कि वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि अब हम लोग रात को पहले जैसे कभी मिल भी पाएंगे। अगर मैं अपने जेठ जेठानियों को ये सुझाव दूं कि aarti कभी कभी उनके घर सोने चले जाए तो भी वो लोग मुझ पर शक करेंगे। rohit, aarti, vaishali आ जाओ, डिनर लग गया है भाई।
हर रात तीनों बच्चों को दवाई देकर सुला दिया जाता था और फिर रात भर मैं और sangita दूसरे बेडरूम में वक्त बिताते थे।
तो फिर अचानक क्या हुआ उस अरेंजमेंट को? दो सितंबर की रात को क्या हुआ था? दो सितंबर की रात को क्या हुआ था विकास?
एक महीने से हमारा परफेक्ट चल रहा था। फिर उस रात sangita को किचन से पानी लाने में सुस्ती आ रही थी तो मैं चला गया।
rohit को देखकर मेरी जान ही निकल गई थी। शायद उसे डोजेज की आदत हो गई थी, उसका इफेक्ट कम हो गया था।
विकास सर, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? चाची को पता है आप यहाँ हैं? चाची देखिए, विकास सर घर में घुसा है।
नहीं नहीं बेटा, विकास सर घर में घुसे नहीं है, बल्कि बल्कि वो तो किसी काम से आए हैं।
लेकिन विकास सर तो aarti को ट्यूशन देते हैं, इतनी लेट ट्यूशन क्यों?
ट्यूशन? नहीं नहीं बेटा। अच्छा बेटा, मुझे प्रॉमिस करो कि तुम ये बात किसी को भी, मतलब किसी को भी नहीं बताओगे कि विकास सर यहाँ आए थे।
क्यों चाची? आप डरो मत, मैं कल पापा को सब बता दूंगा, वो इन्हें पूरा ठीक कर देंगे।
rohit मान ही नहीं रहा था, बहुत समझाया पर नहीं। ऊपर से डर था कि कहीं चिल्लाने विल्लाने लगा तो तो डबल ट्रिपल बवाल।
rohit rohit बेटा, बेटा प्रॉमिस करो किसी को नहीं बताओ। नहीं बेटा, बेटा बोलो ना, किसी को नहीं बताओ। बेटा समझने की कोशिश करो। कल सुबह राजीव भाई साहब इसे ढूंढते हुए आएंगे तो मैं तो मैं क्या बोलूंगी?
मुझे नहीं मालूम, कुछ समझ नहीं आया तो तो बस हो गया।
चाची, चाची मैंने rohit भैया की आवाज सुनी, क्या हुआ?
कुछ नहीं बेटा, तुम तुम जाके सो जाओ, जाओ। हाँ कुछ नहीं
rohit भैया ऐसे जमीन पर क्यों पड़े हुए हैं? क्या हुआ?
कुछ नहीं, जरा से चक्कर आ गए थे, अब ठीक है। जाओ बेटा, तुम सो जाओ जाके।
नहीं, मुझे देखना है।
ऐसे जिद नहीं करते बेटा, जाओ जाके सो जाओ तुम, जाओ सब।
अब संदीप भैया भी कल सुबह आ धमकेंगे तो तो मैं तो मैं क्या क्या बोलूंगी?
कुछ सोचना होगा, इन दोनों को ठिकाने लगाने होंगे। सुनो, तुम्हारे जेठों को और police को सुनाने के लिए कोई स्टोरी बनानी होगी। सुन रही हो? तुम्हारे जेठों को और police को सुनाने के लिए कोई स्टोरी बनानी होगी। हाँ?
संदीप भाई साहब और जब राजीव भाई साहब आएंगे तो तो बोल दूंगी दोनों घर से साथ ही निकले थे और फिर रास्ते में किसी ने उठा लिया होगा उनको।
हाँ, और वो अंदर आकर चेक करने से रहे। ठीक कह रही हो।
अंदर आएंगे अभी तो लाशें तो नहीं रहेंगी ना, तुम उन्हें दोनों को ठिकाने लगाकर वहीं से निकल जाना।
अभी कैसे ठिकाने लगाऊं? बाहर police की गश्त चल रही होगी और अगर मोहल्ले वालों ने देख लिया तो? सुनो, मैं कल एक एक करके इन सभी लाशों को ठिकाने लगा दूंगा, ठीक है?
aarti अंदर सो रही है, अगर उस, उसने ये दोनों लाशें देख ली तो, और उसे ये पता चल गया कि यहाँ कुछ हुआ है तो ये तुम्हें अभी करना होगा।
मम्मी, क्या हुआ मम्मी? vaishali और rohit कमरे में नहीं है। विकास सर, आप इस टाइम पे?
नहीं विकास, विकास aarti को छोड़ दो, तुम मेरी बेटी के साथ ऐसा नहीं कर सकते, छोड़ दो उसे।
मैं बस उसे शांत कर रहा हूँ।
नहीं, मैं मैं उसे समझाऊंगी, उसके सिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। उसे छोड़ो।
मैं हूं ना sangita, और मैं बस इसे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
मैं सम...
स्टूडेंट है मेरी, मेरी बात मानेगी वो। aarti बाहर जाने की जिद पकड़ी बैठी थी और हम दोनों जानते थे कि अगर वो बाहर गई तो उसे rohit और vaishali की लाशें दिख जाएंगी। और फिर अचानक से
विकास तुम उसके साथ जबरदस्ती करो, मैं उसे समझा दूंगी।
It's too late, वो पक्का मुंह खोलेगी।
वो मेरी बेटी है, मैं उसे समझा दूंगी, तुम उसके साथ ऐसा नहीं कर सकते। aarti, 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 aarti बेटा उठो, aarti, aarti, aarti बेटा, मार डाला तुमने मेरी बच्ची को, मार डाला तुमने।
मैं मारना नहीं चाह रहा था, पर सुन ही रही थी। तुम्हें मालूम है ना, वो नहीं सुनती है।
यही तो थी एक मेरी, ये तुमने क्या कर दिया?
बस हो गया, रोक नहीं पाया।
हे भगवान, ये क्या कर दिया हमने? तीन तीन मासूम बच्चों को मार डाला।
जो हुआ सो हुआ, अब लाशों को छुपाते हैं। हाँ?
मेरी आंखों के सामने तुमने मेरी बच्ची
का मार डाला कमीने जानवर। अब मैं दुनिया को बताऊंगी कि तूने जबरदस्ती मेरा बलात्कार किया है और तीनों बच्चों का कत्ल भी तूने किया। देखना तुझे फांसी होगी, लिख के देती हूँ कि तुझे फांसी होगी।
sangita, तुम मुझसे प्यार करती हो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
नहीं, मेरी बच्ची को मार दिया।
sangita धमकियां देती जा रही थी कि वो मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाएगी, मुझे पकड़वाएगी, मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर देगी।
तुझे फांसी होगी।
और वो जो हॉल में टीवी ऑन रखते थे वो पड़ोसियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, चकमा देने के लिए कि sangita और तीनों बच्चे टीवी देख रहे हैं, जबकि हकीकत में एक बेडरूम में वो तीनों बच्चे लगभग बेहोशी की हालत में पड़े होते थे और तुम दोनों दूसरे बेडरूम में हवस में बेहोश, है ना? आप लोगों का शक सही निकला। sangita का वाकई affair चल रहा था ट्यूशन टीचर विकास सचदेव के साथ।
तो sangita ने उसे तीनों बच्चों को मार डालने दिया।
उसने साथ दिया, हम दोनों के बच्चों को मारने में साथ दिया, खुद की बच्ची को भी मार डाला।
आप लोग शायद भूल रहे हैं कि sangita को भी मार डाला विकास ने। और राजीव जी, संदीप जी, आप लोगों ने छोटे बच्चों से अनजाने में ये जो जासूसी करवाने का तरीका अपनाया था ना, वो ना केवल बहुत बचकाना था बल्कि बेहद ख़तरनाक भी। अरे बेहतर तो ये था ना कि आप खुद sangita को सामने बिठाकर मैच्योर तरीके से उससे बात करते, ना तो आपको छुपकर जानने की ज़रूरत पड़ती और ना उसे अपनी प्राइवेट लाइफ आप लोगों से छुपाकर शर्मिंदा होना पड़ता। खैर, वो मर्डर वेपन छुरा बरामद हो गया विकास के पास से, लेकिन sangita का फ़ोन अभी तक मिला नहीं है। हम विकास के सीमेन के सैंपल्स को कलेक्ट करके sangita के वेजाइनल स्वैब्स के साथ मैच करेंगे, उसके बाद ही ये चार्जशीट फाइल होगी।
एक affair को सीक्रेट रखने की कीमत चार जानें थी, एक औरत और तीन मासूम बच्चे। और फिर भी मुजरिम को यह लगा कि मल्टीपल मर्डर्स करने के बाद भी वो बच निकलेगा।
हर क्रिमिनल को यही लगता है ना कि वो अपना जुर्म छुपा लेगा, बचा लेगा अपने आप को, वो भी सिर्फ इसलिए कि उसने अपना थोड़ा सा दिमाग लगा लिया और police को थोड़ी देर गुमराह कर लिया।
और क्रिमिनल्स का ये एटीट्यूड इसलिए होता है क्योंकि उन्हें लगता है कि police अपना काम ठीक से नहीं करेगी, वो सही मुजरिम तक नहीं पहुंच पाएगी और किसी बेगुनाह को पकड़कर उसे गुनहगार ठहरा देगी, वो भी गलत चार्जेस पर।
शायद इसलिए कि police फोर्स के फेलियर्स को हेडलाइंस बना दिया जाता है, जबकि उनके सक्सेसफुल डिटेक्शंस वो तो अक्सर रिपोर्ट भी नहीं होते।
यस, लेकिन अब ये कोई नई बात नहीं है। ये ज़िंदगी का कटु सत्य है कि भले ही आप सौ सक्सेसफुल केसेस सॉल्व कर लीजिए, मुजरिम को अदालत तक लेके जाइए, फाइनल वर्डिक्ट तक, लेकिन वो एक केस जिसमें आपकी कमी की वजह से मुजरिम को सज़ा नहीं हुई या फिर वो बच निकला, वो ज़िंदगी भर आपको एक नासूर की तरह कुरेदता रहेगा। इस खेत के ट्यूमर को कभी पनपने मत देना, किसी केस को कभी लाइटली मत लेना, हर केस की जड़ तक जाना और जुर्म को जड़ से उखाड़ना, और जुर्म का सहारा लेने वाले के सामने बार बार ये साबित करना कि परफेक्ट crime कभी हो ही नहीं सकता।
विकास इस वक्त जुडिशियल कस्टडी में है। उस पर I P C की धारा तीन सौ दो के तहत मर्डर के चार्जेस लगाए गए हैं। विकास जेल में अपने किए पर पछता रहा।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.